दोस्तों नमस्कार मैं एनस नवर और आप देख रहे हैं जेपरुपरपरटीज आज मैं आपके लिए लिए लिखाया हूँ शोप एंड विला दोनों एक साथ आज पास की लोकिलिटी आप देखिए चैनल को सब्सक्राइब करें सेर करें लाइक करें अभी मैं आपको दिखाने जा रहा हूं एक सो तीस गज में दोस्तों यह बना हुआ है 26 भाई 45 इसकी साइज है देखिए फुल साइज इसका पार्किंग एरिया कामने की लुकिंग देख सकते हैं आप पोर्च की टाइल्स बाजू में दो दो खिट टाइल्स लगी हुई है वाल में बाहर से इसकी सीडियां है वेस्ट फेशिंग विला है में एंट्री के उपर अनिस जी के लिए बंदीर शटा अब अंदर एंट्र करते हुए च्यारवाई दो साइज की टाइल्स लगी है इसमें और शीलिंग डिजाइनिंग क्यारा कॉंबिनेशन बिठाया गया है दो रूम इसमें दिये गये हैं लेटवाथ और किचन एलेडी पैनल देखवारे हैं हम आपको दिखाएंगे सबसे पहले दुकान जी हां दोस्तों इसमें दो दुकान दी गई हैं चालीस फिट रोड के उपर ये विला एंड को बने विये हैं हातों इस्टेंड से पांसों मिटर की दूरी पर ये इस्टित है ये इंडियन सीट के साथ में लेटवात कोमन और ये रूम देख पा रहे हैं आप श्यांदार डियाइनिंग दिया गया है इसमें पोर्स लिंग में इसी के पॉइंट लगे हुए हैं वाल पेंटिंग शांदार डियाइनिंग के साथ में और ये अटेज स्लेट बाद वेस्टन सीट लगाए जाएगा इसमें ये सेकेंड रूम जिसको आप मास्टर रूम भी मास्टर बैड रूम भी बोल सकते हैं है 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 कि एची के पॉइंट सभी रूम एंड लिविंग हॉल में लगाए गये हैं वार्ड्रोब फुल साइज गया है इसमें क्य Copker हो आप दिया पढे है रंडिये tiempo ये कंग करने वस्य एर्वर्य घंड झ्यूडम में व्याएं तया ये गाँ जातना सुड़ाइभokolं और यह किचन मोडलर किचन मुना गया है तो दोस्तो 130 गज में शांदार विला एंड शोप आपको मिल रहे हैं सिर्फ और सिर्फ 45 लेक्स जी हां दोस्तो 45 लाग में आपको यह विला एंड शोप मिलने जा रहे हैं थैंक यू फॉर वोटिंग धन्यवाद